Hello everyone and once again welcome to Instagram series, myself Umar Taskeer. Guys, पिछले कुछ वीडियोस में हम लोगों ने बात करी अबाउट प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन। जितनी भी चीज़ें हम लोगों ने देखी कि यूज़र नेम को हमें ऑप्टिमाइज करना है, अपने नेम को ऑप्टिमाइज करना है, बायो को ऑप्टिमाइज करना है और जो अकाउंट लेवल पर कॉल टू एक्शन होता है उसको ऑप्टिमाइज करना है, वो सारी चीज़ें बेसिकली रिलेटेड हमारी प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन से। बट Instagram के अकाउंट को अगर आप ग्रो करना चाहते हैं, चाहे वो आपका पर्सनल अकाउंट हो या वो आपके क्लाइंट का अकाउंट हो, तो केवल और केवल प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन से काम नहीं चलेगा। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो कि है बेसिकली हमारा कंटेंट। गाइस, हमको Content Plan भी डेवलप करना पड़ेगा कि हम किस टाइप का कंटेंट जो है वो अपने प्रोफाइल के ऊपर या अपने अकाउंट के ऊपर हम पोस्ट करेंगे और किस टाइप से उसको हम यूज़ कर सकते हैं अपनी Instagram की ग्रोथ में। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप जो कंटेंट बनाते हैं बेसिकली आप उसको लोगों तक पहुंचाएंगे। अब लोगों तक पहुंचाने के दो तरीके हो सकते हैं, उसकी भी हम लोग बात करेंगे कि किस टाइप से हम जो हमारी पोस्ट है उसकी ऑर्गेनिक रीच को इंक्रीज कर सकते हैं या किस टाइप से हम पेड एड्स रन कर सकते हैं। कई बार ऐसी भी कंडीशंस आती हैं जब आपको अपना जो कंटेंट है उसको लोगों तक पहुंचाने के लिए पेड एड्स को यूज करना पड़ता है और कई बार जो आपका काम है वो ऑर्गेनिक ट्रैफिक से या जो आपके ऑर्गेनिक एफर्ट्स हैं उनसे भी चल जाता है। बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो आपका कंटेंट है जिसकी रीच होगी, चाहे वो ऑर्गेनिकली हो या, या पेड एड्स के थ्रू हो, एक्चुअली जो कंटेंट है वही लोगों तक पहुंचता है। ठीक है, मोड कुछ भी हो सकता है, कंटेंट पहुंचाने का तरीका कुछ भी हो सकता है, बट जो कंटेंट आपका Instagram पे एग्जिस्ट कर रहा है वही लोगों तक पहुंचता है। और जब वो कंटेंट लोगों तक पहुंचता है तो ही आपके प्रोफाइल के बारे में लोग जानते हैं, आपकी प्रोफाइल के ऊपर विजिट्स होती हैं। डायरेक्ट कंटेंट पहुंचने से भी अगर कंटेंट की क्वालिटी हाई क्वालिटी कंटेंट है, अच्छा कंटेंट है, तो वहां से भी आपको फॉलोअर्स मिलते हैं, साथ ही साथ वहां से आपको सेल्स भी मिलती हैं। कंटेंट से ही लोग आपके प्रोफाइल के बारे में जानते हैं, आपकी प्रोफाइल के ऊपर आते हैं, आपकी प्रोफाइल विजिट्स इंक्रीज होती हैं, दूसरी आपकी पोस्ट के ऊपर जाते हैं, दूसरे आपके कंटेंट के साथ इंगेज होते हैं और प्रोफाइल विजिट्स होती हैं, तो डेफिनेटली जो आपके फॉलोअर्स हैं वो भी गेन होते हैं और जो आपकी सेल्स हैं वो भी इंक्रीज होती हैं। तो आप देख सकते हो कि किस टाइप से जो कंटेंट है वो तीन चार चीजों से लिंक हो रहा है और तीन चार चीजों को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इफेक्ट करता है। तो आप कितना भी अच्छा प्रोफाइल ऑप्टिमाइजेशन कर लें, आप कितने भी अच्छी डीपी लगा लें, आप कितना भी अच्छा कॉल टू एक्शन सेट कर लें, बट उन सारी चीजों को सपोर्ट कौन करेगा? सपोर्ट करेगा हमारा कंटेंट। अगर आपके पास हाई क्वालिटी कंटेंट नहीं होगा या आपने जो आपकी कंटेंट स्ट्रेटजी है, कंटेंट गेम प्लान बेसिकली हम लोग इसे बोलते हैं, जो आपका कंटेंट गेम प्लान है वो अगर आपने प्रॉपरली नहीं सेट किया तो आप कितने भी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइजेशन करो वो सारी चीजें वेस्ट होने वाली हैं। तो पहली जो चीज है वो है हमारी थीम ऑफ द कंटेंट। हमारे जो कंटेंट की थीम है वो किस टाइप से रहेगी। सेकंड वन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है that is purpose of the content, and third one is the type of the content. Type of the content मतलब हमारे पास Instagram में बहुत सारे टाइप्स ऑफ कंटेंट पोस्ट करने की अपॉर्चुनिटी होती है। हम स्टोरीज की तरफ जा सकते हैं, हम आईजीटीवी की तरफ जा सकते हैं, हम लाइव वीडियोस की तरफ जा सकते हैं, हम पोस्ट की तरफ जा सकते हैं। पोस्ट में भी हमारे पास बड़े सारे ऑप्शंस होते हैं कि हम पोस्ट को सिंगल फोटो की पोस्ट कर सकते हैं, या फिर हम चाहे वहां पर तो कराउजल्स को यूज कर सकते हैं। तो these are basically the type of content. जब हम Content Plan की बात करते हैं, कंटेंट गेम की बात करते हैं, तो इन सारी चीजों को हम इग्नोर नहीं कर सकते, ये सारी चीजें पैरेलली ही काम करती है। जब हम पर्पस ऑफ द कंटेंट की बात करते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि जो भी आपका कंटेंट होगा वो इन तीन चीजों में से किसी एक चीज के लिए ऑप्टिमाइज होगा, ठीक है। ऐसा हो ही नहीं सकता अदरवाइज फिर वो कंटेंट का कोई मतलब नहीं है। अगर आपने Instagram के ऊपर किसी भी फॉर्म में उस कंटेंट को यूज किया है उसका कोई मतलब नहीं है अगर इन तीन चीजों में से किसी भी एक चीज को वो सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो जो पहला है वो ये हो सकता है कि आपका कंटेंट जो है वो इंगेजमेंट के लिए ऑप्टिमाइज है, राइट। सेकंड जो हो सकता है वो हो सकता है कि आपका कंटेंट इस तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया ताकि लोगों को आप पर ट्रस्ट हो, आपकी ब्रांड के ऊपर ट्रस्ट हो। अगर आप इंडिविजुअल हो तो आपको आपके ऊपर एज इंडिविजुअल ट्रस्ट हो। तो जो दूसरा टाइप ऑफ कंटेंट जिसका पर्पस हो सकता है, जो दूसरा पर्पस हो सकता है कंटेंट का बेसिकली, वो है बिल्डिंग ट्रस्ट। एंड जो तीसरी चीज है दैट इज बेसिकली सेल्स, ठीक है। तीसरी चीज जो सेल्स होती है, या हम कन्वर्जन मान लें, सेल्स मैंने यहाँ पर लिख रहा है, जो अल्टीमेट आपका ऑब्जेक्टिव है, बिजनेस ऑब्जेक्टिव जो है या आपका जो रेवेन्यू मॉडल है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके सामने हमने 70% लिखा हुआ है, इसके सामने हमने अप्रॉक्सीमेटली 20% लिखा हुआ है, यहाँ पर 5 टू 15% का ब्रैकेट हमने लिया। इसका क्या मतलब है गाइस, जब कभी भी हम Instagram के ऊपर कंटेंट पोस्ट करते हैं, रेगुलरली कंटेंट पोस्ट करते हैं, थोड़ी सी फ्रीक्वेंसी हमारी ज़्यादा होती है, तो ऐसे में हमें ये नहीं करना है कि सारे का सारा कंटेंट हमें सेल्स ओरिएंटेड कंटेंट ही डाल देना है या सारे सारा जो कंटेंट है वो हम इस टाइप से ही डालेंगे, हम बस ट्रस्ट को बिल्ड करना चाहते हैं, ऐसा नहीं होता है। कई बार आपको अपने जो कंटेंट है उसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो पहला जो इंपॉर्टेंट चीज है, मतलब नए अकाउंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो ये है कि हम कंटेंट को इस टाइप से डिलीवर करेंगे, हमारे कंटेंट का ये पर्पस होना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इंगेजमेंट आए। अभी लोग हमारे कंटेंट से इंगेज करें, लोग कमेंट करें, लोग जो है हमारी पोस्ट को देखें, उसको पढ़ें, उसको शेयर करें, उसको लाइक करें, ठीक है, दूसरे लोगों तक उसको पहुंचाएं। तो ये हमारा पहला पर्पस होना चाहिए। Second thing is building trust. जब आप और ज़्यादा वैल्यूएबल कंटेंट पोस्ट करने लगते हो तब लोग आपके ऊपर ट्रस्ट बिल्ड करते हैं, ठीक है। आप अपने प्रोडक्ट को इंट्रोड्यूस कर सकते हो। अभी हम सेल्स की बात नहीं कर रहे हैं, अभी केवल हम इंट्रोडक्शन की बात करें कि आपने केवल अपने प्रोडक्ट को या अपनी सर्विस को इंट्रोड्यूस किया, तो वहां पर हम बिल्डिंग ट्रस्ट की बात करते हैं। धीरे धीरे हम लोग ट्रस्ट बिल्ड करते हैं कि ये हमारा प्रोडक्ट है, और फिर आप मार्क करते हो इस बात को कि उस प्रोडक्ट के लिए आपके सामने किस टाइप से रिस्पॉन्स आ रहा है। फिर जो तीसरी चीज होती है वो हमारी बेसिकली सेल्स होती है। तो हमें बात क्या समझ में आई कि ये जो कंटेंट गेम है ये स्टेजेस में चलता है, या हम कह सकते हैं कि ये फेजेस में चलता है। तो जो नए अकाउंट की अगर हम बात करें तो क्या नए अकाउंट में पहले दिन आप अपना प्रोडक्ट या सर्विस बेचने की कोशिश करोगे? अगर गेम में बने रहना है और Instagram को लॉन्ग टर्म के लिए यूज करना है तो आप ये नहीं करोगे। अदरवाइज आप एकदम से आपने नया अकाउंट बनाया, सेल्स वगैरह करनी स्टार्ट करी, ठीक है, सेल्स मतलब सेल्स ओरिएंटेड ही आपने बिल्कुल अकाउंट बना दिया और ज्यादा ज्यादा पोस्ट या जो भी आप कंटेंट डाल रहे हो वो सेल्स के अराउंड ही है, ज्यादा ज्यादा आप सेल्स करने की कोशिश कर रहे हो, आपने कोई ट्रस्ट नहीं बिल्ड किया, आप कोई भी एंगेजमेंट नहीं ला रहे हो, तो क्या होगा, हो सकता है 2 4 5 10 सेल्स आपको मिल जाए, हो सकता है इससे भी ज्यादा नंबर ऑफ सेल्स आपको मिल जाए, बट क्या ये लॉन्ग रन के लिए ठीक है? क्या ये बिजनेस की सस्टेनेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी चीज है? नहीं, इससे बिजनेस का उस वक्त तो काम चल जाएगा, टेम्परेरी हिसाब किताब अगर देखा जाए तो काम आपका चल जाएगा, बट ये लॉन्ग रन के लिए ठीक नहीं है। आपके बिजनेस के लिए, आपके लिए अगर लॉन्ग रन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये चीज़ उतनी बेनिफिशियल नहीं है। तो हमें इन्हीं स्टेजेस के अराउंड चलना पड़ेगा। सबसे पहले हमें एंगेजमेंट बिल्ड करना पड़ेगा, उसके बाद हमें अपना ट्रस्ट बिल्ड करना पड़ेगा और उसके बाद हम सेल्स और कन्वर्जन की तरफ जाते हैं। नए अकाउंट में तो हमको इसी टाइप से स्टेप बाय स्टेप ही चल, चलना पड़ेगा। हो सकता है कि अगर आपका पुराना अकाउंट हो गया, थोड़ा सा पुराना अकाउंट हो गया, तो आप इन चीजों को पैरेलल चला सकते हो। उसके लिए ये चीज आप देख सकते हो यहाँ पर, ये पैरेलल के पॉइंट ऑफ व्यू से है। स्टार्टिंग में तो आपको शुरुआत में कोशिश ये करनी है कि एंगेजमेंट के ऊपर ज्यादा फोर्स करना है, थोड़ा सा आप ट्रस्ट वगैरह के ऊपर भी जो है काम कर सकते हैं और बहुत ही थोड़ा सा आप सेल्स के ऊपर काम कर सकते हैं। बट जब आपका अकाउंट जो है थोड़ा सा पुराना हो जाता है, लोग आपके पास आ जाते हैं, फॉलोअर्स आ जाते हैं, लोग आपको जानने लगते हैं, एंगेज होने लगते हैं, आपकी प्रोफाइल विजिट्स बढ़ने लगते हैं, आपको दिखता है कि आपकी जो ग्रोथ का कर्व है वो ऊपर की तरफ जा रहा है। और ओवर द टाइम ऐसा होता है, जब आप धीरे धीरे ये सारी चीजें करते हैं तो ओवर द टाइम आपको ऐसा देखने को मिलेगा। तो ऐसे केसेस में फिर आप क्या करोगे कि जो एंगेजमेंट की पोस्ट है वो फिफ्टी परसेंट तक ले आओगे, ठीक है। बिल्डिंग ट्रस्ट पोस्ट होंगी या जो कंटेंट होगा वो बेसिकली ट्वेंटी परसेंट हो जाएगा। तो अब हमारे पास यहाँ पर थर्टी परसेंट का ब्रैकेट हो जाएगा। कब? जब बेसिकली हम थोड़े से पुराने हो जाएंगे और लोग हमारे बारे में जानने लगेंगे, हमारी थोड़ा सा बेस एक जो है वो तैयार हो जाएगा। उसके बाद जो हम अपना सेल्स का कंटेंट है उसको हम थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं और वहां पर हम देखेंगे कि जैसे जैसे हमारा सेल्स का कंटेंट बढ़ेगा वैसे वैसे हमारी सेल्स में भी जो है पॉजिटिव ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी। तो उस कंडीशन में ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। शुरुआत की कंडीशन में आपको नुकसान दे सकता है। कहने का मतलब यह है कि शुरुआत में ऐसा हो सकता है कि आपने नया अकाउंट बनाया और जैसे आप जब सेल्स की पोस्ट बढ़ाते जा रहे हैं वैसे वैसे आप क्या देख रहे हैं कि लोग आपको अनफॉलो करते जा रहे हैं, ठीक है, या जो अनफॉलो का रेट है वो ज्यादा बढ़ता जा रहा है। तो ये फिर इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशनशिप हो जाएगी कि आप सेल्स की पोस्ट बढ़ा रहे हो और आप ग्रोथ नहीं देख रहे हो, पॉजिटिव ग्रोथ नहीं बल्कि निगेटिव ग्रोथ देख रहे हो, ठीक है। तो ये हमें समझना है कि स्टार्टिंग में हमें बहुत ज्यादा सेल्स के ऊपर फोकस नहीं करना, थोड़ा सा एक दो तीन परसेंट आप कर सकते हो, बहुत ही मिनिमम आप कर सकते हो। आप एक ट्रस्ट बिल्ड करो, एंगेजमेंट बिल्ड करो, Content Plan बनाओ, कंटेंट कैलेंडर बनाओ और समझो किस टाइप का कंटेंट जो है वो आपको अपनी प्रोफाइल के ऊपर पोस्ट करना चाहिए, किस किस टाइम पोस्ट करना चाहिए। उन सारी चीज़ों को हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कि टाइम क्या होता है, किस टाइप से हम लोग डिसाइड करते हैं कि बेस्ट टाइम क्या है Instagram पे पोस्ट करने का। ऐसे बड़ी सारी चीज़ें हैं जिनको हमें देखना पड़ेगा। तो ये जो आ, हम लोगों ने इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करी वो है बेसिकली कि एक हमने कंटेंट का ओवरव्यू लिया कि जो Content Plan है या जो कंटेंट स्ट्रैटेजी है वो कितनी इफेक्टिव हो सकती है अगर हम प्रॉपरली देखें, और ऑप्टिमाइजेशन के साथ साथ यानी ऑप्टिमाइजेशन हैक्स, Instagram में हमें हैशटैग्स को किस तरीके से यूज करना है, टूल्स को किस तरीके से यूज करना है, ये सारी चीजें एक तरफ होती हैं, बट जो आपका कंटेंट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, उसको हम नहीं इग्नोर कर सकते। कोई भी टूल, कोई भी हैशटैग, कोई भी स्ट्रैटेजी कंटेंट को रिप्लेस नहीं कर सकती। हर चीज के लिए आपको कंटेंट की जरूरत पड़ेगी। तो गाइस आई बिलीव अभी आपको समझ में आ गया होगा कि कंटेंट को किस टाइप से हम लोग प्लान करेंगे आगे, ठीक है। एक ओवरव्यू आपको मिल गया होगा, साथ ही साथ आपको ये समझ में आ गया होगा कि हर कंटेंट का कोई ना कोई पर्पस होता है और वो पर्पस इन तीन चीजों में से किसी एक में लाई करता है। सो गाइस आई बिलीव ये बेसिक्स क्लियर हो गए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.